मार्च दो हजार चोबिस तो चलिए जानते हैं मार्च में सभी राशियों का राशिफल कैसी रहने वाली है कौन सी राशिक किन चीजों का रखे ध्यान और किन चीजों से रहे बच कर तो चलिए शुरू करते है मेस राशी मार्च दो हजार चोबिस व्यापार में कोई पुराना समझोता तूट सकता है या बिजनर पार्टर के साथ भी समंदों में खटा सुद्पन हो सकती है यदि आप नोगरी की तलाश में हैं तो इस मां कुछ ऐसे अफसर आएंगे जो आपके लिए लाबदायक सित्तों होगे लेकिन आप उसमें सफल नह है तो इस समय उन से मिलने का प्लान कर सकते है यात्रा करने के योग है लेकिन इस दुर्ण पूरी सावदानी वरते घर में किसी काम को लेकर भी बाहर पर जाना होगा मेस रासी के लिए सुबंकर रहेगा मार्च में साथ और सुबरंग रहेगा महरून वरिशाव रासी मार्च रहेगी और आप इसके लिए डोक्टर के पास भी जाएंगे लेकिन जल्द आराम नहीं मिलेगा इसमा आपको अपने स्वास्त पर विशेश ध्यान देने के अवशकता है अन्यत्य इस्तिती बिगड जाएगी जोब की तलास में हैं तो इसमा जोब लगने के प्रबल संकेत है वरिशव रासी के लिए सुबंक रहेगा मार्च में तीन और सुबरंग रहेगा ग्रे मिथुन रासी मार्च दोजार चोबिश अपने कार्यस्तल पर किसी सहकर्मी या बोस के साथ ही कहा सुनी हो सकती है नई नोकरी के तलास रहेगी और उसमें सफलता मिलेगी व्यापार के लिए आपको यातरा पर जाना पड़ सकता है जिसमें नए समझोते होगे आर्थिक रूप से स्तिती बहतर होगी लेकिन अपने बचत के पैसों से कुछ खरीदना भी पड़ सकता है घर में बच्चे है तो उनके प्रती प्रेम और बढ़ेगा आप उन्हें बहतर तरीके से जानने का परियास करेंगे प्रेमी के साथ मिलने का प्लान बनेगा लेकिन किसी कारणवास उसमें अर्चणे आए और आप उसमें मिल नहीं पाएंगे बजार में आपको लेकर धारना बनेंगे और पुराने ग्राहक भी आपसे छटक सकते हैं मितुन राशी के लिए सुबं दायक रहेगा खर्चों पर नियंतर्म रखे और भविश्य को देखकर ही खर्च करें इस महां आपके आतों विश्वास में तो बड़ोतरी होगी लेकिन किसी को यह पसंद नहीं आएगा और वह आपका अहित करने का परियास कर सकता है यदि आपके या आपके परिवार के के उपर कोई पुराना कानूनी केश चल रहा है तो इस महां उसमें समस्या आ सकती है और आपको न्यायालो कि चक्कर काटने पड़ सकते हैं नोकरी में सबकुस ठीक रहेगा और सभी आपके काम से प्रसंद दिखाई देगे या पार में लाब आपके अनुमान के अनुसार ह यदि घर की आरतिकी स्थिति खराब चल रहे है तो आप पूरी मेहनत भी कर रहे है तो भी किसी की नजर आपके उपर लगी हुई है इससे बचने के लिए या तो जोतिशी सहारा ले या फिर कोई उपाय करे इस महां आपको अपने शत्रों से भी बच कर रहे और उनके साथ किसी तरह के जगड़े या विवाद में पढ़ने से बचे परिवार की आपसे किसी बात को लेकर अपेक्षा रहेगी और आप उन्हें पूरा भी करेंगे इस महां आपको अपने प्रेमी के साथ बनाकर रखने के आवशकता है ऐसे में खुस रहने का प्रियास करे और बहार घूमने भी लेकर जाए विवा के लिए रिस्ता ढूंड रहे है तो मामा पक्ष की ओर से किसी का रिस्ता आ सकता है जो आपकी मां को भी बहुत पसंद आएगा सिंग राशी के लिए सुबंक रहेगा मार्च में पांच और सुबरंग रहेगा पीला कन्या राशी मार्च दो की नाम बहतर होगे घर के किसी सदस्य का सयोग मिलेगा जो आपको अनंदित कर देगा स्वास्त ठीला रहेगा और सरदी जुखाम की समस्या हो सकती है गरम तासीर वाली चीजों को अपने भोजन में समलित करें और बाहर का खाना खाने से बचे जितना हो सके पोस्टिक और स सुबरंग रहेगा नीला तुला राशी मार्च 2024 इस माँ आपके अपने जीवन साथी के साथ नजदी कियां बढ़ेगी और दोनों कहीं आसफास गूमने का भी प्लान करेंगे लेकिन उसमें कुछ अडचने आ सकती है यदि आप प्रेम समंद में है तो आपको अपने पार् भी मिलेंगे गुठनों के दर्द की समस्या परेशान करेंगे लेकिन यदि महा के शुरुआत से ही गूमना शुरू कर देंगे तो सुबह के समय योग करेंगे तो बहुत सही रहेगा मानसिक रूप से महा के अंथ में किसी बात की चिंता सताती रहेगी तुला राशी के लि आपके कंधे पर एक उत्तरदाइत्व आएगा जिसका आपको भलीवाती पालन करना होगा परिवार के लोगों को और अच्छे से जानने और समझने का अफसर प्राप्त होगा और सभी के भी चापसी प्रेम भी बढ़ेगा नोकरी कर रहे हैं तो इसमा थोड़ा आराम मिलेग विच्चिक राशी के लिए सुबंग रहेगा मार्च में साथ और सुबरंग रहेगा सलेटी धनू राशी मार्च दोजाज़ चोबिस काम के अधिकता जादा रहेगी जिस कारण आप थकान का नुबव करेगे सुभाव में चेड़-चेड़ा पन भी आ सकता है सभी के साथ बना कर रखने का परियास करते नजर आएंगे लेकिन सफलता नहीं मिलेगी कुछ बातों को लेकर मन में शंका रहेगी जिस कारण मानसिक तनाव भी संभाव है हाला कि इस माँ आपको अपने पार्टनर से बरपूर सायोग मिलेगा और वे आपकी सायता करते नजर आएगे आप भी उनके लिए कुछ स्पेशल करने का परियास करेंगे जिस से रिस्तों में मजबूती आएगी महा के आंते में आपको अपने परियासों का सुब फल प्राप्त होगा लेकिन आप उसमें संतुस्ट नहीं दिखाएं देगी धनुराशी के लिए सुबरंग रहेगा मार्च में नो और सुबरंग रहेगा सुएथ मकर राशी मार्च दोजार चोबिस परिवार में किसी सदस्य की तवियात अचानक से बहुत कराब रह सकती है जिसमें अधिक खर्च होगा घर के किसी काम से करजा भी लेना पड़ सकता है नोकरी में किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो वहां से ऐसा फलता हाथ लगेगी और बोस आपके काम से खुश दिखाई नहीं देंगे सोशल मीडिया पर किसी के प्रती आकर्शन का भाव आएगा और उनसे बाच्चीत भी होगी कि ऐसे में सुरु से उत्तेजित होने से बचे और उन्हें पूरा समय दे विवाही जीवन में कुछ ऐसा अनुभव करने को मिलेगा जो दोनों के बीच एक मीठी याद बनकर रह जाएगा मित्रों में से किसी की साधी का निमंत्रन भी आ सकता है मकर राशी के लिए सुबंक रहेगा मार्च में छे और शुबरंग रहेगा हरा कुम्ब राशी मार्च दोजार चोबिस रिस्तों को लेकर सतर करहे क्योंकि घर के किसी से दस्ते की बात को लेकर आप बेवज़े में सवेंदल सील रवईया अपना सकते है जिससे रिस्तों में दूरियां बढ़ जाएगी बात खुल कर करेंगे तो उसका ज़्यादा सकारात्मक परिनाम प्राप्त होगा माता पिता में से किसी एकका स्वास्त धीला रह सकता है ऐसे में उन्हें बाहर जाने देने से बचे इस माह बिजली की चीजों से भी सावधान रहे और जितना हो सके उनसे दूरी बना कर रखे पैसो के लेंदेन में भी सावधानी बरते इस माह आपके उपर शनीदेव भारी रहेगा इसलिए शनी वार के दिन शनी मंदिर में जाकर तेल चड़ाए और उनसे शमा मांगे घर पर भी तीन बार हनुमान चालिसा पढ़ने की आदत डाले कुम्ब राशी के लिए मार्च में सुबंक रहेगा दो और सुबरंग रहेगा संत्री मीन राशी मार्च दोजाचोबिस परिवार में समहारों होगा और आप उसमें महतवपून भूमी का निबा सकते है मान सम्मान में वृद्धी होगी और सभी आपके व्यवार की प्रसंसा करेगे आने वाले दिनों में आपको अपने किसी जानने वाले से खुशी का संदेश मिलेगा जिससे घर में भी उतसव का माहूल रहेगा यदि आप किसी खेलकूद में है या सरकारी परिक्षा के लिए फिजिकल की तियारी कर रहे है तो इस माँ आपका जादा तर ध्यान रखे क्योंकि कोई दुरगट न हो सकती है पैसे कही निवेश किये हुए है तो वहाँ से लाब तो प्राप्त होगा लेकिन वह जल्दी नहीं मिल पाएगा इस माँ आर्थिक मामलों में सयम से काम लेने की आवशकता है मीन राशी के लिए सुबरंग रहेगा मार्च में चार और सुबरंग रहेगा आस्मानी जै शरी राम